ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रुक सादर जैसी कृष्ण हमारे यूटूब चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अचारिधर मिंद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशिफल यह राशिफल है 11 नवंबर 2022 शुक्रवार का दिन है अगहन मास के यहने मार्गशीश महा के कृष्ण पक्ष की इस दिन तरतिया थिती रहेगी लेकिन शाम के समय चतूर्थी थिती होने से इसी दिन गणेश चतूर्थी का महा पर रहेगा जो प्रत्येक महा के कृष्ण पक्ष की गणेश चतूर्थी का अवरत करते हैं उनको इसी दिन गनेश चतूर्थी का संकष्टी चतूर्थी का अवरत करना चाहिए तथा चंदरोदे शाम को साथ बच के 32 मिनिट पर होगा और म्रक्षिरा नामक नक्षत्र होगा एवं रशब रासी में चंदरमा बिराजित रहेंगे दिशासुल के अगर हम बात करें तो प राहुकाल जो की सुबह साड़े दस बजे से शुरू होकर के दो पहर बारा बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब एवं मांगलिक कारिक्रम आपको संपादित नहीं करना चाहिए हलाकि राहुकाल का निर्णे आप अपने ख्षेतर के पंचांग अत्वा केलेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई छेतरों में माना जाता है और कई छेतरों में नहीं भी माना जाता है देनिक ग्रह गोचर के दिए हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरी देव जो की तुला राशी में वहीं चंदरमा ब्रशब राशी में मंगल ग्रह मिथुन राशी में बुद्ध ग्रह तुला राशी में देवगुरू बहस्पती जोकी मीन राशी में, शुक्र गरह तुला राशी में, शनी डेव मकर राशी में, राहु गरह मेंस राशी में तथा केतु गरह तुला राशी में विराजित रहेंगे। चंद्रोदय साम को साथ बच के 32 मिनिट पर जब होगा, तो उसके पहले गनेश जी का पूजन करे, चंद्रमा का पूजन करे, और चंद्रमा को और्ग दे करके वरत का आप पारणा कर सकते हैं। तो अब हम आपको मेंस से ले करके मीन सभी 12 राशी वालों का देनिक राशी फल पता ने जा रहे हैं। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेस राशी ही। पिछले कुछ समय से किसी के साथ चल रहे हैं, खराप संबंदों में सुधार आएगा। घर की सुक्स्विधाओं संबंदी कारियों में आपका विशेस योगदान रहेगा। इस समय आर्थी किस्तिती उचित बनी रहेगी। भविश्य शंबंदी निवेश के लिए समय और दिन उत्तम है। संतान से संबंदे कुस्त कारियों में आपका धन खर्च होगा। खर्च की अडिक्टा हो सकती है। अपनी भावकता जैसे स्वभाव पर नियंत्र रखे। अन्यता कुछ लोग आपका गलत फाइदा उठा सकते हैं। भागिशाली रंग आपका हरा होगा। अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की। इस समय कुछ धार्मिक, सामाजिक था, अन्य, कारियों के प्रती आपका विशेस योगदान रहेगा। आपको एक नई पहचान प्राप्त होगी। किसी पारिवारिक मुद्दे में भी आपकी विशेस उपस्तिती रहेगी। इस समय परिस्टितियों में सकारात्मक परिवर्तन देखने को मिलेगा। समय का सदुपयोग आपको करना चाहिए। ध्यान रखे कि किसी नजदी की रिस्तिदार की वज़े से धन हानी संभाव होए। लेन देन करते समय लापरवाही बिलकुल न करे। घर के बुजुर्गों के स्वास्त का विशेस ध्यान रखे। यह समय किसी भी यात्रा करने के लिए उचित नहीं है। अब हम बात करते हैं मितुन राशी की आपका अधिक्तम समय अपने व्यक्तितों को और अधिक बहतर बनाने में व्यतित होगा। विध्यार्तियों को विध्या या सिक्षा के अनुरूप कोई न कोई नोकरी मिलने से उनकी चिंताएं दूर हो जाएगी। धार मकार्म तथा अध्यात में गती विधियों में आपकी रूची बढ़ेगी। इस समय धन के लेंडन संबंदी कोई नुकसान होने की स्थितियां बन रही है। जिसकी वज़ा से स्वभाव में चिर्चड़ा पन रहेगा। आपकी अधिकार पुर्ण वानी दूसरों को नाराज कर सकती है। अपने स्वभाव को सहज वा नरम बना करके आपको रखना चाहिए। आज कोई भी नया काम शुरू न करे तो ही बेतर है। क्योंकि इस समय कोई भी महत्वपुर्ण इननने गलत होने की वज़ा से नुकसान हो सकता है। बहतर होगा कि वर्तमान परिसितियों पर ध्यान दे, नुक्री पिशा वेक्तियों को काम की अधिकता की वज़े से ओर टाइम भी करना पड़ेगा। उपाई के रूप में शंकर भगवान के मंदिर में चावल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक साथ होगा, भागिशाली रंग आपका बाडामी होगा। अब हम बात करते हैं करकराशी की। आज परिवार के साथ साथ आप कोई ऐसा काम भी करेंगे जैसे आपको आगे चल करके फाइदा होगा। खरिदारी होगी समय अच्छे से वितित होगा, सभी सदस्यों के बीच हास परिहास तथा मनुरंजन भरा वातावरन रहेगा, परिवार तथा व्यवसाय के बीच बहतर तालमेल बना कर रखेंगे, व्यस्तता के बावजूद सभी कार्य सहज तरीके से पूरे हो जाएंगे, परंतु अपने विरोधियों की गटी विधियों को नजर अंदाज न करे, आप किसी शड्यंत्र या गलत फिमी के शिकार भी हो सकते हैं, किसी रिस्तदार या मित्र से कुछ कहा सुनी हो सकती है, मन आपका व्यतित हो सकता है, उपाई के रूप में भोजन के बाद मीथी वस पूर्ण लोगों के बीच में कुछ समय व्यतित करना आपके आत्मबलव कारिक्षमता में और अधिक व्रद्धी करेगा, आपकी वानी दूसरों के ऊपर एक छाप छोड़ेगी, सामाजी क्षत्र में आपके संपर्क का दाइरा बढ़ेगा, कभी-कभी ऐसा प्रतीत होगा कि भाग्या आपका सांत नहीं दे रहा है, जिसकी वज़े से आपके आत्मुश्वास में कुछ कमी आ सकती है, परंतु मनन करे कि आपको मैसूस होगा कि यह सिर्फ आपका वहम है, लाभ के सुरोत कुछ कम रहेंगे, मशीनरी, खनपान से संबंदित, व्यवसाय में बहतर आ भर के मंदिर में पीला फूल चड़ाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक नो होगा, भागिशाली रंग आपका सफेद होगा, अब हम बात करते हैं कन्या राशी की, आपके उत्तम व्यक्तितों तथा प्रभाव साली वानी के प्रभाव स सामाजिक और पारिवारिक शेत्र में आपका रुत्बा बढ़ेगा, आपका सम्मान बढ़ेगा, आपके कुछ महत्युपूर्ण लोगों से संपर्क घनिष्ट होंगे, दोस्तों तथा रिस्तेदारों के साथ मेल मिलाब से खुशी आपको महसूस होगी, अपने आपको तर घास या हरी सबजी खिलाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक छे होगा, भागिशाली रंग आपका लाल होगा, अब हम बात करते हैं तुला राशी की, दिन की शिरवात बहुत ही सुखद रहेगी, आपके सभी सोचे समझे काम शांती किसी मुसीबत में पढ़ सकते हैं, आप पर कोई बदनामी का आरोप भी लग सकता है, इसलिए इस समय बहुती समझदारी से काम लेने की आउशकता है, घर के वरिष्ट व्यक्तियों की सलाहा पर आपको अमल करना चाहिए, आज अपनी उर्जा सकारत्मक कारियों में पैसा भी आपको प्राप्त होगा, और उपाय के रूप में गरिब व्यक्ति को चने की डाल का दान करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक चार होगा, भागिशाली रंग आपका बादामी होगा, अब हम बात करते हैं व्रश्चिक योजिनाई बनेगी, तथा निवेश संबंदी कारियों में आपकी दिलचस्पी रहेगी, दिल की बजाए दिमाग से काम करें, हिम्मत और साहस के बल पर असंभाव कारी भी आसानी से संभाव हो जाएंगे, भाउकता में आकर कोई भी गलत निरनाय न करे, किसी नजदी की रिस्तिदार से मामूली बात पर वैचारिक मध्वेद हो सकते हैं, इसके कारण संबंदों में खटास उत्पन हो सकती है, कोई भी बहरी व्यक्ति आपकी भाउनाओं का गलत फाइदा उठा सकता है, इस समय अत्याधिक सचेत रहने की आपके लिए आउशकता होगी, और बात करते हैं धनुराशी की, आर्थी किस्टि बहतर रहेगी, रुका हुआ या उधार दिया पैसा वापस मिलने से राहत मिलेगी, तथा अपनी व्यभार कुशलता द्वारा किसी भी प्रकार का काम निकालने में आप सक्षम रहेंगे, किसी नजदी की व्यक्ति के घर जान कुंकुम का तिलक लगाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक साथ होगा, भागिशाली रंग आपका औरेंज होगा, अब हम बात करते हैं मकर राशी की, आप अपनी योजना किसी भी प्रकार से जो है किसी के सामने प्रगट न करे, गुप आपको मिले, उससे नजर अंदाज न करे, आपके लिए वह फाइदे मन साबित होगी, उपाई के रूप में काले तिल, गाए को खिलाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक छे होगा, भागिशाली रंग आपका नीला होगा, अब हम बात क आपका विशेस योगदान रहेगा, बच्चों के साथ उनके क्रिया कलापों में रूची जाहिर करना उनके आत्मिश्वास को और अधिक बढ़ाएगा, घर की किसी महत्वपूर्ण वस्तु के न मिलने से कुछ चिंता हो सकती है, और उपाई के रूप में देवी जी के वक्षमता को निखारने का उसर प्राप्त होगा, समाज में आपकी किसी विशेस उपलब्धी को लेकर के चरचाएं रहेगी, जैसे मन में उमंग वरी रहेगी, किसी महत्वपूर्ण यात्रा का योग बन रहा है, और उपाई के रूप में माता लक्षमी जी को पिला फूल चड़ाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक तीन होगा, भागिशाली रंग आपका लाल होगा, तो मित्रो यहां बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाई तथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपक तक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंड करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्य कर लिजिए आपको और आपके पूरे परिवार को साधर जैसी कृष्ण सा